राम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। आज की चैनलिंग डिवाइन फेमिनिन के लिए है, साथ में कुछ मैसेज हमारे मैस्कुलिन के लिए भी हैं। तो सबसे पहले मैं फेमिनिन के बारे में बताना चाहूँगी कि फेमिनिन इस टाइम बहुत ही हायर एनर्जी में है एंड uh, मैं अगर uh, एक शब्द दूँ तो वो है तूफ़ान वाली एनर्जी में है, क्योंकि इस टाइम फेमिनिन का जो गुस्सा है बहुत हाई लेवल पे है और गुस्सा उनका जायज़ है क्योंकि इस टाइम वो एक्शन ले रही हैं उन सभी चीज़ों के लिए जो उनकी लाइफ में राइट now गलत हुए हैं। या पिछले ला, पास्ट लाइफ से कुछ लोग आपकी लाइफ में गलत करते आ रहे हैं, या वो कार्मिक हो सकते हैं, या फिर आपका पार्टनर हो सकता है, डीएम हो सकता है, या सोलमेट हो सकता है, जो आपको बार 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 किसी न किसी चीज़ की वजह से परेशान कर रहे थे एंड आप उनकी चीज़ों को बर्दाश्त कर रहे थे, उसे आ, समझने के लिए आप अपने आप में धैर्य रखे हुए थे, लेकिन हमारी फैमिलिन का धैर्य टूट रहा है और अब वो रिएक्ट कर रही हैं एंड वो रियलिटी सामने वाले को दिखा रही हैं, उसको समझा रही हैं कि आप यहाँ गलत हो तो गलत हो, इस चीज़ का वो उन्हें एहसास दिला रही हैं एंड अपने लिए एक बाउंड्री सेट कर रही हैं। बिकॉज इस टाइम एनर्जी जो चेंजेस हुई है आफ्टर न्यू Portal के बाद, तो ये एनर्जी इतनी हायर हुई है कि हमारी फेमिनिन एंड मैस्कुलिन दोनों ही अपनी एक्चुअल पावर में आ रहे हैं। Actual power in the sense कि गॉड एंड गॉडेस की एनर्जी में आ रहे हैं, जैसे कि अब उनको न्याय करना है एंड उनको अब सच के साथ में काम करना है, फिर चाहे उसका आउटकम कुछ भी लेकर के आए, चाहे मैस्कुलिन उनकी लाइफ में रहे या ना रहे, लेकिन अब फाइनल स्टेज पे आप आ गए हैं। आप दोनों ही फाइनल स्टेज पे सोच रहे हैं कि अब चाहे परिणाम कुछ भी हो, हमें सही के साथ में काम करना है एंड अपने सही को सामने लेके आना है। तो इस टाइम क्या है ना कि फेमिनिन जो है अपनी हायर पावर को कनेक्ट कर रही है और जिसके चलते फेमिनिन को अब ना लोगों की सच्चाई समझ में आ रही है, लोगों की गलत इंटेंस नज़र आ रहे हैं। लेकिन पहले क्या था, फेमिनिन शांत होकर के सारी चीज़ें देखती थी एंड उनसे उलझना नहीं चाहती थी। वो नहीं चाहती थी कि वो बेवजह का कर्मा बने या बेवजह के उनके साथ में ट्रिगर्स मिले। लेकिन अब हमारी फेमिनिन ट्रिगर्स से नहीं डर रही है और वो रिएक्ट करने के लिए रेडी है। एक्चुअली में क्या है ना कि डिवाइन फेमिनिन, जो डिवाइन फेमिनिन है एंड मैस्कुलिन है, उन दोनों को डिवाइन की तरफ से आफ्टर न्यू Portal के बाद एंड न्यू फुल मून के बाद आप दोनों को कुछ समथिंग टास्क दिए गए हैं, कुछ लेसन्स दिए गए हैं, या कुछ हम कह सकते हैं अपनी लैंग्वेज में, थ्री डी लाइफ की लैंग्वेज में कि लाइक आपको आपके टीचर ने कुछ नोट्स दिए हैं कि आपको इनमें से कुछ नोट्सों को देखना है एंड उन पे काम करना है। तो इस तरह से आपको कुछ दिया गया है, जिसे हम कह सकते हैं कि डिवाइन ने कुछ ऐसी एनर्जी आपके अंदर प्रोवाइड की है। सबसे पहले जैसे एनर्जी आपने न्यू Portal की रिसीव की, न्यू Portal वाले दिन कुछ थोड़े थोड़े ट्रिगर्स मिले, लेकिन उसके बाद भी आप हायर सेल्फ के साथ कनेक्टेड रही हैं। लेकिन दूसरे ही दिन यानी अगले ही दिन आपने बहुत ही मायूसी के साथ में उस एनर्जी को फील किया है, यानी बहुत मायूस हो गई थी, बहुत ही आपको अंदर से लग रहा था लाइक जैसे पूरी तरह से आप लोनली हो गई हैं, अकेली हो गई हैं, आपका कोई नहीं है एंड आपको करना क्या है, जाना कहाँ है, क्या करना है, लाइफ का कुछ भी आपको समझ में नहीं आ रहा था और आप लाइक पर्जिंग वाली एनर्जी से भी गुजरी हैं और आपने सबसे ज़्यादा गॉड को, अपने डिवाइन को मिस किया है कि प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए एंड मुझे रास्ता दिखाइए। बहुत सारे फेमिनिन ने ऐसा किया है। ये लोग, ये एनर्जी उन लोगों के साथ में ज़्यादा रेजोनेट होगी जो अपनी हायर सेल्फ के साथ ऑलवेज कनेक्टेड रहते हैं, बिकॉज उन्होंने जो लेसन्स लिए या फिर जो टास्क डिवाइन ने दिया वो उन्होंने रिसीव तो किया और रिसीव करने के बाद में उस एनर्जी को वो ऑब्ज़र्व नहीं कर पाए या फिर हम कह सकते हैं कि डिकोड नहीं कर पाए एंड उस चीज़ को बॉडी मेंटेन नहीं कर पाई एंड उस वजह से आपको अंदर से ऐसा फील हुआ लाइक जैसे कि बहुत ही आ, मतलब बहुत वियर्ड सी एनर्जी आपने पाई, जबकि आप खुश थे, आपको कोई इशू नहीं था, आप बैलेंस में थे, आप मेडिटेशन भी सब कुछ अपने परफेक्टली तरीके से डेली लाइफ के आप कर रहे थे, बट उसके बावजूद भी कल आपने बहुत सारे ऐसी एनर्जी को फील किया। लेकिन ये हो सकता है कुछ लोगों के साथ में ही हुआ हो और कुछ लोगों के साथ में बहुत अच्छी एनर्जी रही हो, बिकॉज़ जिनका न्यू सॉरी न्यू गेटवे गेटवे पे जो जिनका टाइम अच्छा नहीं रहा या जो बहुत मायूस एनर्जी में रहे, तो इसका मतलब है कि उन्होंने उसी उसी दिन उस एनर्जी को पिक किया था या उसी दिन ही उनको वो लेसन्स वाली एनर्जी प्रोवाइड कर दी गई थी। बट जो जिन्होंने कल फील किया या फिर आज फील करेंगे तो उनके लिए मैसेज ये है कि उन्होंने अब जाके उस एनर्जी को पिक किया है, क्योंकि वो सबसे पहले अपनी कुछ पार्ट्सों को डिवाइन की कॉस्मिक लाइट से हील कर रहे थे और जिसके चलते वो उस एनर्जी को कनेक्ट नहीं कर पाए और अब जाके वो एनर्जीज कनेक्ट कर रहे हैं। तो यानी कि सभी लोगों ने, किसी ने आगे, किसी ने पीछे, किसी ने मिड में जाके उस एनर्जी को रिसीव किया है, ऑब्जर्व किया है एंड उसको फील किया है। बट वो सब देने का रीज़न डिवाइन का यही है कि आपके अंदर के उन सभी डार्क साइड को रिलीज़ करना और साथ में जो लाइफ पैटर्न आप जीते आ रहे थे उसको रिलीज़ करना। बट राइट नाउ आपका क्या है ना कि सारा देखने का नज़रिया चेंज हो गया है। पहले आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को रॉन्ग वे में देख रहे थे या फिर आ, मतलब हर चीज़ का आपको थोड़ा सा फियर रहता था या टेंशन रहती थी कि यार ये मतलब ये काम है जो होगा नहीं होगा क्या होगा। लेकिन कल जो आपने ये एनर्जी फील की है या आज जो आप एनर्जी फील करेंगे उसके बाद आपका देखने का सबसे पहले नज़रिया चेंज होगा। आपको अब ये लग रहा है कि अब बहुत हुआ यार, इन सबको साइड करो, अपने आप को ढूंढो, मैं कौन हूँ, मुझे करना क्या है एंड मुझे पर्पस क्या है, मुझे जानना है। तो आपका एनर्जी थोड़ा सा बाहर की तरफ है। बाहर की तरफ मतलब ऐसे नहीं कि आप बाहर दुनिया में इन्वॉल्व होना चाहते हैं, बाहर इन द सेंस कि आपको अब करना क्या है, आपको जाना किस तरह रास्ते पे है एंड कब तक मुझे अपनी लाइफ को इस तरह से अप्स एंड डाउन के साथ में जीना है, मुझे अब फाइनल डिसीज़न लेना होगा। तो finally divine feminine final final action के मूड में है और ये इसलिए है ताकि आपको जो एनर्जी मिली है वो एनर्जी इसलिए मिली है ताकि आप लोगों की लाइफ में चेंजेस लेके आएँ, लोगों के जीवन में कुछ बदलाव लेके आएँ। क्योंकि ये जो पूरी एनर्जी आपकी सेटअप हुई है, एक्चुअली में मैं आपको बता दूँ कि सिक्स सिक्स का पोर्टल एंड सेवन सेवन का पोर्टल तक जो एनर्जी रहने वाली है पूरी तरह से इनलाइटमेंट की रहेगी, पूरी तरह से हायर स्पिरिचुअल अवेकनिंग टाइप की रहेगी। बहुत सारे मेजर्स रहेंगे क्योंकि सेवन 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 का पोर्टल आएगा, क्योंकि थ्री बार सेवन आएगा नेक्स्ट उसमें, तो वो सबसे हायर एंड सबसे बिग वाला न्यू पोर्टल होगा जिसमें सभी सोल जो पीछे रह गई हैं, जो अवेकनिंग में पीछे रह गई हैं, उनका अवेकनिंग होगा। फिर चाहे वो डीएम हो, डीएफ हो या स्पिरिचुअल सोल हो या सोलमेट हो, यहाँ पे सोलमेट की भी अवेकनिंग होनी है, यहाँ पे स्टार सीड की भी अवेकनिंग होनी है एंड बहुत लोगों की बहुत सारी मेजर चेंजेस आने हैं। तो ये जो प्रोसेस रहेगा सिक्स सिक्स पोर्टल से लेके सेवन सेवन पोर्टल पोर्टल तक का, तो ये पूरा प्रोसेस आपको हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट करेगा। और जैसे ही आप सेवन सेवन पोर्टल में टैप इन करेंगे, आपकी एनर्जी पूरी तरह से फुल ऑन इनलाइटमेंट में रहेगी। और ये जो सेवन सेवन का पोर्टल है, यहाँ तक हमारी फेमिनिन एंड मैस्कुलिन अपने आप पे इतना हार्ड वर्क करेंगे, अपने आप को इतना प्रेजेंट मोमेंट में रखेंगे, सारे पास्ट लाइफ के इश्यूज़ को एंड सारी चीज़ों को रिलीज़ करके अपने आप को एक आयाम तक लेके जाएंगे, एक डायमेंशन तक लेके जाएंगे। और वहाँ जब स्टार्ट होगा नेक्स्ट पोर्टल एट एट का, और वहाँ जाके हमारे फेमिनिन एंड मैस्कुलिन का बहुत जल्दी यूनियन पॉसिबल होने वाला है। तो यानी कि ये प्रोसेस तीन मंथ का बहुत ही लॉन्ग टाइम का प्रोसेस समझ लो इसे आप, ज़्यादा लॉन्ग नहीं है, लेकिन ये प्रोसेस से आपको गुजरना होगा क्योंकि ये प्रोसेस पूरी तरह से स्पिरिचुअल लाइफ को आपकी एक्टिवेट करेगा एंड स्पिरिचुअल नॉलेज को डेवलप करेगा। बहुत सारी सोल जो हमारी फेमिनिन हो सकती हैं, मैस्कुलिन हो सकते हैं। अब ये नहीं है कि फेमिनिन ही अवेकन होंगी, ये बिल्कुल सही नहीं है। अब बल्कि मैस्कुलिन बहुत हायर लेवल पे अवेकन होंगे, उनको रियलिटी समझ में आएंगी एंड सबसे ज़्यादा वो अपनी फैमिनिन के लिए स्टैंड लेंगे, जो जो कि हमारे मैस्कुलिन हमेशा से इस चीज़ के लिए नकारते रहते हैं, हमेशा से भागते रहते हैं, उसे स्वीकार नहीं करते हैं और इसी के वजह से हमारी फैमिली जो है हमेशा डीमोटिवेट होती रहती हैं। जब भी वो अपनी जर्नी में आगे काम करती रहती हैं और जब उन्हें मैस्कुलिन की तरफ से थोड़ा सा ऐसा मिलता है तो उन्हें लगता है कि क्या ही वर्क करना, क्या ही लोगों के लिए कुछ करना, लाइफ का पूरा ही स्पॉइल हो गया है, मतलब बहुत सारी चीज़ें उनको डीमोटिवेट की तरफ लेके जाती हैं। लेकिन यहाँ पे अब हमारी फैमिली डीमोटिवेट नहीं होंगी, बल्कि एक तरह से एक हायर गॉडेस की एनर्जी में आकर के वो अपना काम करेंगी और जिसके चलते, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा मतलब उन लोगों के लिए इफ़ेक्ट पड़ेगा जो हायर फेमिनिन है, जो फेमिनिन पूरी तरह से अवेकन हो चुकी हैं, उनको थोड़ा सा ही इशू होगा इस अवेकनिंग का, पर सबसे ज़्यादा उन लोगों को होगा जो पूरी तरह से अवेकन नहीं हुए हैं, कुछ ना कुछ लर्निंग उनका रह गया है, उनको बहुत सारी चीज़ों को देखना होगा और बहुत सारी चीज़ें आपके सामने एक्टिवेट होंगी। लेकिन जो हमारी फेमिनिन फेमिनिन है, जो थ्री डी लाइफ के लेसन सीख चुकी हैं, थ्री डी लाइफ की रियल मीन को मीनिंग को समझ चुकी हैं, उनकी लाइफ में जो चेंजेस आएगा, उनकी लाइफ में स्पिरिचुअल लाइफ को लेकर के चेंज आएगा, स्पिरिचुअल लाइफ में उनका ट्रांसफॉर्म होगा एंड अवेकनिंग लगेगी, यानी कि आपकी साइकिक एबिलिटीज़ जो हैं वो डेवलप होंगी एंड वहाँ पे आपको जानने को मिलेगा कि अर्थ क्या है और मदर अर्थ क्या क्या है, लोग क्या हैं, एनर्जीज़ क्या है, प्लानिट्स क्या है, स्टार सीड क्या है। बहुत सारे नॉलेज आपको इस पूरे ब्रह्मांड को देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है जो आपने सोचा भी ना हो, ऐसे भी एक्सपीरियंस आप फील कर लें। लेकिन इस सब के लिए आपको करना क्या है कि इस चेंजेस को, इस ट्रांसफॉर्मेशन को दिल से एक्सेप्ट करना है। अगर इससे आप भागेंगे, अब आपको ऐसा लगेगा कि क्या यार ये फिर से ट्रांसफॉर्मेशन आ गया, फिर से अवेकनिंग आ गई, तो ये क्या ये चीज़ आपको और ट्रिगर करेगी। बल्कि आप इसे इस तरह से लेंगे कि यस मुझे ये चाहिए, मुझे ये स्वीकार है, क्योंकि ये ट्रांसफॉर्मेशन मेरी लाइफ के लिए बेस्ट ट्रांसफॉर्मेशन होगी, क्योंकि इसके बाद का लाइफ जो है आपका यूनियन का है। तो जो लेसन आपकी लाइफ में आ रहे हैं उन्हें लीजिए एंड एक्शन लेने से मत डरिए। जहाँ पे जो आपको लग रहा है कि गलत है तो उसके लिए एक बार दो बार स्टैंड लीजिए। अगर अदरवाइज़ कोई सामने नहीं समझ पा रहा है तो उसमें फंसना नहीं है, उसे लेट गो करना है, उसे जाने देना है। आपको उतना ही करना है जितना सामने वाले को आपकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। आपको फंसना भी नहीं है और किसी किसी चीज़ में उलझना भी नहीं है और उससे भागना भी नहीं है। तो आपको एक्सेप्टेड मोड में रहना है एंड इन चीज़ों को हील करना है। आई होप कि आपको एनर्जीज़ के बारे में समझ में आया होगा या आपके साथ में रेजोनेट हुई होगी ये चैनलिंग। इसी के साथ मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा एंड खुश रहिएगा। साथ में मेरी स्पिरिचुअल अवेकनिंग जिनकी लगी है और आप चाहते हैं कि आपकी इस अवेकनिंग में, इस प्रोसेस में आपकी हेल्प हो, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। वो आप मेरे साथ क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। ये क्लासेस टोटल हमारी जो एट एट का पोर्टल आएगा तब तक चलेंगी, क्योंकि उसमें हम यूनियन के मैसेज को आई मीन सॉरी यूनियन के मेडिटेशंस को भी कवर करेंगे एंड हमारी जो अवेकनिंग प्रोसेस चल रही है उसमें हमें कैसे अपनी एनर्जी से कनेक्ट होना है एंड कैसे अपनी साइकिक पावर से कनेक्ट होना है और कैसे हम अपने आप को डेवलप करके अपने आप को, अपनी ऊर्जा को यूनियन तक लेके जाना है। तो ये टू मंथ का प्रोसेस है। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं। तो इसी के साथ मैं चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और खुश रहें। इसी के साथ बाय।